अगर आपने अभी तक हमारा सैम मुंडे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और जो बिल लाइकन लिक रहा है उसको बिल लाइकन दबाकर उसको नोटिक्विशन आप पा सकते हैं नमस्कार दोस्तो स्फवत है मेरे चैनल पर मेरा नाम है स्टियाम मुंडब आज हम बात करेंगे इं?पैसिद के बारे में बात करेंगे उससे कैसी डाउनलोड क्या जाता है और इंस्टल कैसी क की जाता है इसमें अलग अलग क्याश प्रम देसकर है आज ENPS application के बारे में, यानि ENPS app के बारे में हम बात करेंगे, लॉगिंग कैसे किया जाती है और उसे install कैसे किया जाता है, इसके बारे में हम बात करेंगे, तो सबसे पहले चलते हैं मेरे प्ले स्टोर पे, यहाँ पे आपको ENPS लिखना पड़ेगा, और search हीजिए, search करने के बाद आपको search हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ से, थोड़ा सा कुछ प्राउलम है, कुछ बरसात यहाँ पे चल रही है, इसलिए net का थोड़ा सा प्राउलम है, तो यह देखिए, यह application open हो चुका है, इनमें से official application में आपको बताने के कोशिश करूँगा, जो आपको install कर लेना चाहिए, इसमें से दो ही official application है, लकिन हम NPS के बारे में, इस application के बारे में हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं, यहाँ पे यह application अभी तक इसकी rating, अच्छी rating है, 3.8 की rating है, इसे अच्छे अच्छे बहुत सारे लोगों ने उसे डाउनलोड किया वाला है, आप देख सकते हैं, इसके image देख सकते हैं, इसमें क्या क्या है, आप देख सकते हैं, इसे पूरी तरीके से आप इसे इस्तिमाल कर सकते हैं, आप इसमें से बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं, जो कि आपको आपके लिए बहुत यादगार हो जाएंगे, यानि आप की useful हो जाएंगे, तो यह official application है, तो हम उसे open कर लेते हैं, हमने तो यह process पर हो रहा है, यहाँ पर देखिए एक logging है, यह customer है हिंदी है, अगर हिंदी में आप application news करना चाहते हैं, तो हम हिंदी पर click करेंगे, आप देखिए, यहाँ पर logging है, आइंशदान है, और English में अगर आप करना चाहें, तो आप English में भी कर सकते हैं, ऐसा कोई बा चैनल logging कैसे किया जाता है, इसमें और कैसे कैसे किया जाता है, मैं आई बटन में एक link देदूँगा, इसके बारे में आप पूरी उस वीडियो पे जाके आप उसकी और जादा इसके बारे में जान सकते हैं, अगर यह वीडियो आपको आच्छा लागा, तो प्लीज मेंचा